अक सारे सब होता है कि आप अपना डिवाइस जो है, वो कहीं रख करके भूल जाते हैं या आपका जो Android डिवाइस है, वो कहीं चोरी हो जाता है तो ऐसे केस में क्या करें, किस तरह उस दिवाइस को ट्रेक करें और कैसे उसे ढूंडें ये सब जानने के लिए इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिए जब भी Android डिवाइस को ट्रेक करने की बात आती है तो वहाँ पर एक चीज सबसे कोमन है जो सामने निकल कर कियाती है वो है आपके डिवाइस का IMEI नमबर ये जो IMEI नमबर होता है वो आप आसानी से निकाल सकते हो ये आपके फोन के बिल में जो फोन का बोक्स होता है उसके पीछे और फोन के अंदर भी होता है आप स्टार हैश 06 हैश लगा करके अपने IMEI नमबर को निकाल सकते हो ये जो IMEI नमबर है वो आपके डिवाइस को ट्रेक करने में आपकी काफी ज़या हेल्प करता है अप कंडिशन दो तरह की लागव होती है कि आपका जो डिवाइस खोया है वो एक स्मार्टफोन है या एक फीचर फोन है अगर जो डिवाइस खोया है वो फीचर फोन है तो आप ज़्यादा कुछ उसमिक करने सकते हो सिवाई यह कि आप पुलिस टेशन आईए और वहाँ पर एक F.I.R. लॉंज करवा दीजिए और पुलिस वालों को अपना जो फोन का IMEA नंबर है वो दे दीजिए वो उसके दुआर आपकी डिवाइस को ट्रेक कर सकते है जब भी उसके अंदर कोई नई सिम डालेगी तो उनके पास में एक नोटिविकेशन चला जाता है और पुलिस वालों को असानी से उसकी जो लोकेशन है वो पता चल जाती है मगर बात यहाँ पर आती है एक स्मार्टफोन की अब बात हम यह कर लेते हैं अगर वो Android है या iPhone है तो दोनों को आप किस तरह से ट्रेक कर सकते हो यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा पहले Android के बारे में अगर आपका Android स्मार्टफोन गुम हो जाता है और अगर आपका फोन ओफ है और ऐसी कंडिशन के अंदर चला गया है जहाँ पर जो फोन आपका गुम हुआ है वहाँ पर नेट्रुक नहीं या आपका फोन स्विच ओप है तो ऐसे में आप एक काम कर सकते हो वहाँ पर option मिलता है आपको lock your device का तो अगर आपके device के अंदर lock भी नहीं लग हुआ है तो वहाँ पर आप क्लिक करके आपके device को पूरी तरह से lock कर सकते हो तो उससे क्या होगा जिसने आपके device को चुराया है या जहाँ पर भी आपका device है तो वो जो इंसान है आपके phone को access नहीं कर पाएगा आपका पूरा-पूरा data वहाँ पर lock हो जाता है और अगर आपको यह लगता है कि आपको device अपना कभी नहीं मिलेगा तो वहाँ पर एक option होन मिलता है erase all your data यानि कि आप वहाँ से आपके जो phone के अंदर data भरा हुआ उसको पूरी तरह से erase कर सकते हो आपका पूरा-पूरा phone है वह format हो जाता है जिससे जो आपके data के बेच होने का या leak होने का कोई भी खत्रा नहीं रहता है अब एक ऐसी condition की बात कर लेते हैं जो अकसर आप लोगों ने face की होगी कि आप अपने एक smartphone को कहीं पर रख करके गर में भूल जाते हो और फिर आपको याद नहीं आता कि मैंने वो कहां रखा है तो ऐसे में भी यह जो android device manager है उसको आप काम में ले सकते हो इसके उपर आपको एक option मिलता है ring your device का जब आप इस option पे click करते हो तो आपका जो smartphone है वो ring करने लगता है अपनी proper full आवाज में चाहे वो silent भी हो तो उससे आप अपने device को असानी से find कर सकते हो अब हम बात कर लेते हैं अगर किसी का iPhone गूम जाए तो उसके लिए आपको मिलता है iCloud का option iCloud के उपर आप जाकर के अपने device के अंदर जो best possible option है वहाँ से उसको control और access कर सकते हो यहां तक कि YPO data, find my device और locate your device का भी option वहाँ पर आपको मिल ही जाता है तो इस तरह से आप अपने lost device को बचा सकते हो और उसके data को भी save रख सकते हो उम्मीद आपको यह जो वीडियो काफी helpful लगी होगी अगर यह वीडियो आपको helpful लगी है तो इसको like करो, मेरे channel को भी subscribe करो क्योंकि मैं ऐसे content आपके लिए रोज लेकर के आता हूँ और इसको जादा शीजादा share करो तक यह information जादा शीजादा लोगों तक पूंचे और वो भी इसको काम में ले सके मैं मिलता हूँ आपसी अगले वीडियो में तब तक के लिए, बाई बाई